Assamalikum, welcome back to my channel Sitara Fashion S K R. All viewers, आज हम आपके लिए ये वाला नेक लेकर आए हैं, कैसे बनेगा। अगर आप चैनल पे न्यू हैं तो सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन ऑन कर दें। व्यूअर्स, आपने सिंपल जो है कुर्ती की कटिंग कर लेनी है और इस डिज़ाइन को बनाने के लिए सबसे पहले ये देखें, ये मैंने बुकरम लिया है सवा इंच चौड़ा, ठीक है। उसको मैंने कंट्रास्ट कपड़ा, आप जो भी कंट्रास्ट करना चाहें उस कंट्रास्ट के ऊपर आपने चिपका लेना है। तो ये आड़ा बुकरम व्यूअर्स मैंने कटिंग करा है सवा इंच चौड़ा, ठीक है। लंबाई मैंने इसकी ली है तकरीबन चालीस इंच और इस तरीके से देखें आपने बिठा लेना है प्रेस की मदद से। ये देखें फोर्टी इंच मैंने इसकी लंबाई ली है टोटल और इसकी चौड़ाई है सवा इंच। तो इसको आपने यहाँ से सिलाई लगा लेनी है दोनों साइडों पे, ठीक है। यहाँ से बूट की लगा लें और दूसरी वाली साइड पे किनारे की सिलाई लगा लें। तो ये देखें, ये दोनों साइडों पे मैंने सिलाई लगा ली है, यहाँ पे किनारे की और इधर बूट की। उसके बाद आपने जो है कमीज़ के ऊपर नेक की कटिंग करनी है। ये कपड़े पे ही कटिंग कर लेंगे इसकी हम। तो ऊपर से व्यूअर्स हम इसको रखेंगे तकरीबन साढ़े तीन इंच और इसकी लेंथ व्यूअर्स हम रखेंगे आठ इंच। तो ये मीडियम साइज़ का गला है, ना ज़्यादा बड़ा है ना ज़्यादा छोटा है, ठीक है। यहाँ से आठ इंच पे मैंने मार्किंग कर दी। उसके बाद इसकी फुल लेंथ हम रखेंगे साढ़े चौदह इंच। तो ऊपर से हम साढ़े चौदह इंच पे निशान लगा लेंगे। उसके बाद इधर से आपने जो है यहाँ से वी करके निशान लगा लेना है ऐसे। अभी इसको कट कर लेंगे। तो कट करने में थोड़ी सी फिलासफरी है, तो ये आप देखें किस तरीके से मैं इसको कट कर रहा हूँ। ये देखें, यहाँ से इसको हल्का हल्का सा शेप दे दिया मैंने और इधर नीचे से ले जाके बाहर निकाल दिया। और जो ये वाली साइड है हम यहाँ पे इस तरह से कट लगा लेंगे तकरीबन एक इंच पे। ये देखें, डबल में आधे इंच पे निशान लगाया है तो कट लगाया है, तो ये एक इंच हो जाएगा खोलने के बाद। उसके बाद व्यूअर्स आपने जो कंधी है उसको ज्वाइंट कर लेना है पहले, ठीक है। जो ऊपर वाला तीरा है इसको ज्वाइंट कर लेना है, क्योंकि हमारी जो ये मैन कॉलर है, ये जो टी शेप गला है, राउंड गला है, ये एक साथ ही घूमेगा। तो इसको जो है ना पहले कंधी जो ऊपर वाला तीरा है इसको ज्वाइंट करना ज़रूरी है। तो यहाँ से पहले आपने तीरे को ज्वाइंट ज़रूर कर लेना है, ठीक है।
अगर ये गला आप सिर्फ वी में बना रहे हैं तो तो ज्वाइंट नहीं करना है, फिर अलग अलग बनेगा। लेकिन जब ये राउंड में बनाएंगे ऊपर से बिल्कुल हाई नेक स्टाइल में, तो आपने इसको ज्वाइंट कर लेना है, ठीक है। यहाँ से कट लगा लें थोड़ा, इधर से भी कट लगा लें इस तरीके से, ठीक है व्यूअर्स। उसके बाद आपने इसको उल्टा रखना है कमीज़ को, और इस पट्टी को आपने सीधा रखना है नीचे से, ठीक है। यहाँ से थोड़ा हम नीचे की तरफ बढ़ा के रखेंगे। और व्यूअर्स सिलाई जो है ना आपने, ये देखिए यहाँ से शुरू करनी है, बिल्कुल जो इसका कोना है ना जहाँ पे हमारा कट ख़त्म हो रहा है वहाँ से आपने सिलाई को शुरू करना है, ठीक है। नीचे की तरफ आग, आप अगर ले जाएंगे सिलाई को या थोड़ा ऊपर से शुरू करेंगे तो ये बैठेगा नहीं, तो नहीं तो आपने इसको इस तरीके से देखें जैसे मैंने बताया है वैसे ही आपने इसको शुरू करना है, ठीक है। शुरुआत में टाँके को थोड़ा सा पक्का कर लें, फिर आपने एक एक पैर की सिलाई लगानी है इसके अंदर। बस कपड़े को आपने बराबर रखते हुए जाना है और नीचे वाली पट्टी के साथ कपड़े को आपने रखते हुए जाना है और बूट बूट की सिलाई लगाते हुए चले जाना है। इसके अंदर कोई रॉकेट साइंस नहीं है, बिल्कुल सिंपल है। आप स्लो स्लो करके ये जो गुलाई वाली जगह है इसको आप लगा लें, फिर आप इसको थोड़ा सा तेज़ भी चला सकते हैं मशीन को, लेकिन आप आहिस्ता आहिस्ता लगाएंगे तो ज़्यादा बेहतर रहेगा। और ये वाला जो हमारा बैक का कपड़ा है इसको हम बैक की तरफ ही फोल्ड कर लेंगे, ठीक है। यहाँ से देखें सिलाई को लगाकर सुई को नीचे करेंगे और घुमा लेंगे, ठीक है। नीचे वाली पट्टी को आपने खींच के घुमा लेना है और ऊपर वाले कपड़े को भी आपने थोड़ा सा खींच के घुमा लेना है। वापस से सिलाई को आपने लगाना है। नीचे वाले जो कपड़ा है वो सॉरी बुकरम की जो पट्टी है उसके ऊपर एक पैर की सिलाई आनी चाहिए। बाकी जो बैक की टीक वाला कपड़ा है वो थोड़ा सा ज़्यादा ले लेना है ऊपर से। वापस से हम पहुंच गए हैं दूसरी वाली साइड पे, तो यहाँ पर हम अपनी सिलाई को थोड़ा सा आगे करेंगे, फिर हम इसको घुमा लेंगे, ठीक है व्यूअर्स। व्यूअर्स कोशिश पूरी करता हूँ कि बात अपनी मैं आपको समझा सकूँ। जो बंदा थोड़ा भी काम जानता होगा स्टिचिंग का वो बात आराम से समझ जाएगा, ठीक है। तो ये देखें ये एंड में मैं आ गया हूँ। अभी हम वापस अपनी सिलाई यहाँ पर ख़त्म कर देंगे, नीचे लेके नहीं जाएंगे। बिल्कुल जो हमारा जहाँ पे कट आ रहा है ना, कट ख़त्म हो रहा है, वहाँ पे लाके सिलाई को ख़त्म कर देंगे और सिलाई को पक्का कर देंगे। यहाँ से निकाल देंगे इसको।
उसके बाद व्यूअर्स हम इसको सीधी तरफ पलटाएंगे। ये देखें, ये हमारा सीधी तरफ आ रहा है। ये देखें, इसको नीचे की तरफ फोल्ड कर देंगे। जो हमने कट लगाया था उस कट की वजह से हमारा बिल्कुल आराम से ना ये बैठ जाएगा। इसको सेट करने के बाद हम यहाँ पर एक पिन लगा लेंगे ताकि हमारा आगे पीछे ना हो गला, और फिर हम इसके ऊपर किनारे की सिलाई लगाकर इसको स्टिच कर लेंगे। ये वाली साइड भी हमारी जो है ना पक्की हो जाएगी बिल्कुल नीचे वाला, जब हम यहाँ पे किनारे की सिलाई लगाएंगे और सिलाई को थोड़ा सा यहाँ पे पक्का कर लेंगे। तो ये नीचे वाली हमारी जगह जो है जहाँ से हमने शुरुआत करी है अपनी सिलाई की, तो ये हमारी बिल्कुल अच्छे से पक्का हो जाएगा। व्यूअर्स इसको आपने ऐसे ही अच्छे से घुमा घुमा के पूरा जो है सिलाई लगा लेना है। अभी ये देखें, इसको मैंने अच्छे से सिलाई लगा ली है, ठीक है। अभी इसको हम प्रेस की मदद से थोड़ा बिठा लेंगे गले को। तो ये देखें, प्रेस लगा कर और मैंने इसके ऊपर एक निशान लगाया, ये देखें ये वाला निशान, तो हमारा नेक जो है यहाँ पर तैयार आएगा। तो उसी हिसाब से हम इसकी सिलाई को लगाएंगे। अभी हमने पट्टी के ऊपर सिलाई चलानी है, यहाँ पे किनारे के ऊपर सिलाई चलानी है पट्टी के, और गले को हमने मेजर कर लेना है यहाँ से, ठीक है। जितना आपको गला चाहिए आप प्रेस पे जाएं और इन पट्टियों को शेप दे लें, तो जितना आपको गला चाहिए उस हिसाब से इसको बिठा लें, ठीक है व्यूअर्स। बाकी अगर किसी ने कुछ पूछना हो तो वो हमें कमेंट्स कर सकता है, हम कोशिश करेंगे जवाब देने की, ठीक है ना। तो चैनल पे न्यू हो तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लिया करो व्यूअर्स, सब्सक्राइब करना बिल्कुल फ्री है, ठीक है ना, इसके कोई चार्जेस नहीं है। तो इसके अंदर आप बटन भी ऐड कर सकते हैं, वैसे मैं इसके अंदर मोती ऐड कर रहा हूँ, तो मैं आपको दिखा देता हूँ कि हम किस तरह से इसके अंदर मोती ऐड करेंगे। ये वाले मैंने मोती लिए हैं, पर्ल मोती, छः नंबर साइज़ है, हम इसको यहाँ पर ऐड करेंगे।
सुई धागे की मदद से, ठीक है। तो व्यूअर्स ये देखें, ये मैंने इस तरह से फूल बना लिया मोती का। तो अगर आपको हमारी आज की बनाई गई वीडियो अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन ऑन कर दें ताकि इसी तरह की वीडियो आप तक बासानी पहुंचती रहें। हमारी इस वीडियो को एक प्यारा सा दिल से लाइक कर दीजिए। तो ये देखें व्यूअर्स, ये मैंने पूरा रेडी कर लिया है, कितना प्यारा सा नेक लग रहा है। ट्राई ज़रूर कीजिएगा और हमको बताइएगा आपसे कैसा बना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक रखिएगा अपना ख्याल, दुआओं में रखिएगा याद। अल्लाह हाफिज़।